तक आप में गटे कर समझ पर कि आज मैं वैंगन से ही कुई सब्सक्राइब बनाने जाएं कि जिसे कई लोग बैंगन डिस्क बोलते हैं लेकिन मैंने इसका नाम बैंगन की कचिर लगता है तो इसके लिए हम बैंगल लेंगे और उनको हम राउंड पीसिज में काट लेंगे इस तरह से पीसिज काट लेंगे इसके लिए हमें बहुत ही कम इंग्रीडियंट्स चाहिए बैंगल हमने काट लिए है और हमें अब मस्टर्ड ओयल सर्सों का तेल चाहिए और चाट मसाला चाहिए सबसे पहले हम मस्टर्ड ओयल को स्मोक आने तक गर्म करेंगे गैस ओन करेंगे और सर्सों का तेल स्मोक आने तक गर्म करेंगे इससे यह इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और लाइट भी हो जाएगा दूआ आने तक हम ने इसको गरम किया है अब हम गैस बंद करेंगे और इसे एक बाउल में निकाल लेंगे अब इसका सारा कच्चापन खतम हो गया अब हमें एक नोंस्टिक पैन लेंगे आप चाहें तो इसे कवे पर भी बना सकते हैं अब हम ब्रश से ओईल को सारे पीसिस पर लगाएंगे और अब हम इसको पैन में रखेंगे नोंस्टिक पैन में बनाने से ओईल कम लगता है दूसरी साइड भी तेल लगाजेंगे चम्मच से भी लगा सकते हैं और थोड़ा साथ ओईल हम इस तरह से सचे उपर टाल देंगे साइड पल्टेंगे इस तरह से हम दोनों तरफ से इसको पकालेंगे और एक फीज को दबा कर देखेंगे यह बन चुका है अब हम इने निकाल सकते हैं यह बहुत ही जल्दी बन जाते हैं इस तरह का कलर आने पर हम इनको निकाल लेंगे बाकी सलाइस भी हम तेल लगाकर इस तरह से रखेंगे और दूसरी तरफ भी तेल लगा देंगे इसमें हमने बहुत ही कम तेल यूज किया है इसके लिए हमें कोई और ज्यादा मसालों की जुरूरत नहीं है हम इसके उपर सिर्फ चाट मसाला ही डालेंगे हमारी बाकी तच्रियां भी बनने वाली है इनको बीच बीच में पल्टते रहें कच्रियां त्यार हैं गैस बंद करेंगे थोड़ा सा चाट मसाला और डाल देंगे और धन्य या पुदीने की पतियों से इसको गामिश कर देंगे बैंगन की टेस्टी कच्रियां बनकर त्यार हैं इसे आप एसे स्नैक्स या पिर एसे साइड डिश के तोर पर खा सकते हैं यह बहुत ही टेस्टी लगती हैं अगर आपको यह रेस्पी अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल मॉनिकाल्स किचन को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आप मेरी आने वाली वीडियोस भी देख सकें थैंक्यों वर वाचिन माई वीडियो